नमस्कार, Mandal News के इस विशेष बुलेटिन में आप सभी का स्वागत है। पेश है आज का यह विशेष बुलेटिन। इस समय सभी लोग बाग lockdown से बुरी तरह तंग आ चुके हैं। वहीं प्रशासन को भी lockdown काल के दौरान काम के अतिरिक्त बोझ का सामना करना पड़ रहा है। ऐसे में पूरी संभावना है कि अमरावती शहर सहित जिले में आगामी 8 मार्च के बाद lockdown को आगे नहीं बढ़ाया जाएगा, बल्कि कल lockdown को शिथिल करते हुए unlock की प्रक्रिया को शुरू करने के संदर्भ में नई नियमावली जिला प्रशासन द्वारा जारी की जा सकती है। Mandal News बुलेटिन को प्रशासनिक सूत्रों से मिली जानकारी के मुताबिक खुद जिला प्रशासन lockdown को आगे जारी रखने के पक्ष में नहीं है और संक्रमण की स्थिति को काफ़ी हद तक नियंत्रण में आता देखते हुए इस बात को लेकर भी विचार किया जा रहा है कि कल परसों यानी शुक्रवार शनिवार से lockdown से संबंधित प्रतिबंधों को कुछ हद तक शिथिल किया जाए। पूरी संभावना है कि सोमवार 8 मार्च की सुबह 6 बजे lockdown की अवधि खत्म होने के साथ ही unlock की प्रक्रिया को शुरू कर दिया जाएगा। हालांकि प्रशासन एकदम से lockdown को खत्म करने की बजाय चरणबद्ध ढंग से शहर को खोलने के पर्याय पर विचार कर रहा है। ऐसे में सभी व्यापारिक प्रतिष्ठानों को सीमित समय तक खुलने की अनुमति दी जा सकती है। साथ ही बाजारों में एकदम से भीड़भाड़ न हो, इस बात को ध्यान में रखते हुए अलग-अलग क्षेत्रों में बाजारों को अलग-अलग दिन व अलग-अलग समय खोलने की अनुमति देने पर भी विचार किया जा रहा है। अनुमान जताया जा रहा है कि प्रशासन द्वारा कल यानी शुक्रवार 5 मार्च को ही इस संदर्भ में कोई नए दिशा निर्देश जारी किए जा सकते हैं। हमारा ये विशेष बुलेटिन आपको कैसा लगा, इस बारे में आपकी राय हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं।